आप देख रहे हैं जेड न्यूज़ डिजिटल मीडिया। इस समय मैं एल टी कॉलेज में हूँ और आप जो भीड़ देख रहे हैं ना, ये पंचायत चुनाव के लिए है। आज दूसरे चरण का नामांकन शुरू हो चुका है और सबसे पहले हम आपको दिखा दें कि जिला अधिकारी महोदय जी के द्वारा निर्देश दिया गया है कि Social Distancing का पालन किया जाए। कोरोना में जितने भी नियम लागू किए गए थे उनके द्वारा कहा गया कि सबका पालन किया जाए, लेकिन आप देख सकते हैं कि कुछ यहाँ पे ऐसा देखने को तो आपको मिल नहीं रहा है। हालांकि ठीक है, हम तो आए हैं वैसे पंचायत चुनाव का जो नामांकन है वो कवर करने, तो सोचे कि चलते चलते आपको ये भी दिखाते चले कि कितनी यहाँ पे व्यवस्थाएं अच्छी है, कितनी खराब। लेकिन चलिए बात करते हैं। आपका नाम?
राधिका सिंह।
आज आप नामांकन के लिए आई थी और क्या ऐसे सभी जो जितने भी पद के लोग होते हैं, जितने भी प्रत्याशी होते हैं, सब दिमाग में ये रख के आते हैं मेरे गांव के लिए ये करना है।
जी। जी।
आपने आपने क्या सोच रखा है?
गांव का विकास करने के लिए।
जैसे विकास में भी बहुत से मुद्दे होंगे, कुछ मुद्दे आपके गांव में छूट गए होंगे, पीछे के जो रहे होंगे उन लोगों के द्वारा, क्या ऐसे कुछ खास
जी जी। मेरे ख्याल से तो मेरे गांव में कुछ हुआ ही नहीं, सारा छूटा हुआ है।
खास क्या करेंगे आप?
खास क्या क्या बिजली, पानी और नाली खड़ंजा सब जो है।
नहीं नहीं, एक गांव के लिए प्रमुख एक कुछ होता है जिसको विकास करने से गांव का विकास होता है, कुछ ऐसे मुद्दे आपके?
हाँ जी। पहले तो रोड की समस्या है, बिजली की समस्या है, पानी की है, ज़्यादा तो इसी के।
गांव कौन सा पड़ेगा आपका?
गांव जाठी है।
महिलाओं की सुरक्षा के लिए वहाँ क्या किया गया है?
महिलाओं की सुरक्षा के लिए वहाँ सारी व्यवस्था है।
हम्म
हमारे यहाँ थाना हो गया, सिंधौरा थाना, और हम थाना के स्वयं अध्यक्ष हैं।
हम्म हम्म
तो महिलाओं के लिए तो कोई दिक्कत है नहीं, सारी व्यवस्था तो लगभग है।
यानी कि गांव के विकास के लिए आपने ये नामांकन किया है और आपको उम्मीद है कि आप जीत पाएंगी।
हाँ जी जी। सारे प्रत्याशी तो उम्मीद से ही मैडम आते हैं, मेरी भी उम्मीद है कि हम जीत जाएंगे।
हमारा नाम है ईल प्रकाश राका पांडे, सेक्टर नंबर एक पिंडरा से मैं प्रत्याशी हूँ। तीसरा बार मेरा जिला पंचायत की तैयारी है।
क्या क्या आप अपने मुद्दे लेके आए हैं इस बार इस चुनाव में?
चुनाव में सबसे बड़ी चीज़ जनहित के बीच में जाना चाहिए, जनता का काम करना चाहिए। आज सच्चाई को दबा के सब हो गया परेशान। आज जिससे हम मिल नहीं पाएंगे उसको चुन के क्या करेंगे। ये मेरा सतवां चुनाव है, दो लोकसभा में लड़ चुका हूँ, विधानसभा लड़ चुका हूँ। मोदी जी के साथ मैं पर्चा भरा था। अब भाजपा को मैं समर्थन किया। योगी मोदी, महेंद्र पांडे, नीलकंठ तिवारी, मनोज तिवारी, रीता बहुगुणा, विद्या ठाकुर, डॉक्टर अवधेश, बबलू अमरावती के नाते मैं भाजपा का सरकार बनाया। कहे राका जी आपके मोच का राष्ट्रीय पुरस्कार मिलेगा और उत्तर प्रदेश का पुजारी का मंत्री ने गौशाला मंत्री बनाएंगे। भाजपा का सरकार बना के हमके हुआ परेशानी, हमारा गांव है मानी, हमारे के यहाँ राम नाईक राज ताला के पिए पानी। आज हमारा हुआ है अपमान, इसलिए कोरोना सबका छोड़ा ले लिया है चाम। काहे कि झूठा बोलना, झूठा खाना, सच्चाई को दबाना।
यानी कि बीजेपी झूठ बोलती है।
एकदम बीजेपी झूठ बोलती। बीजेपी को मैं सरकार बना के बताइए, कोई राष्ट्रीय नेता जमीनी सोच बड़ी बड़ी मोछ रख के आपके बीच में है? आज राष्ट्रीय पैमाने में किसी के पास ऐसा सोच जोश मोछ है? आ,
वो छोड़िए, Social Distancing के बारे में क्या कहेंगे? देखिए यहाँ की व्यवस्था, क्या व्यवस्था है?
व्यवस्था यहाँ की सही नहीं है, काहे कि यहाँ से
हाँ, आप तो खुद ही निकाल के बात कर रहे हैं, मास्क मास्क लगाइए।
इसका हमको ज़रूरत नहीं है। आज हमारा हुआ है अपमान, इसलिए कोरोना सबका छोड़ा ले ले है चाम। नारी का अपमान, गऊ का अपमान, मर्दन के मोट दाढ़ी का अपमान, चंदन का अपमान, अन्न का अपमान, देवी देवतन का अपमान, गंगा जी का अपमान।
ठीक है।
और इसलिए कोरोना सबका छोड़ा ले ले है चाम। और केहो केहो के चिंता नहीं हो, ये घोर पाप है, ये पापा मैया है, ये काशी नगरी है, पावन नगरी है, भोले बाबा का नगरी है। हम दुर्गा कुंड मंदिर का पुजारी, जमीनी सोच बड़ी बड़ी मोछ रखे, ये सतमा मेरा चुनाव है।
अच्छा, सब छोड़िए, ये बताइए कि क्या क्या आप अपना तरफ से लेके आए, गांव का कैसे विकास होगा?
गांव का विकास राष्ट्रीय अध्यक्षन में मैं मोटरसाइकिल से पचास किलोमीटर मोटरसाइकिल से जनहित के बीच में जाता हूँ। मेरा बारह ठे मोटरसाइकिल खराब हो गया और तेरहवां मोटरसाइकिल से कैले ही तैयारी। आज बताइए, कोई राष्ट्रीय नेता मोटरसाइकिल से चलता है?
बिल्कुल नहीं।
राष्ट्रीय पैमाने में
जाके करते क्या है मोटरसाइकिल से?
मैं जनता के बीच में जानता हूँ, जो राष्ट्रीय नेता मोटरसाइकिल से चले तो उसको समझ में आवे सड़क है कि नरक है। आज जो हवेली जो हवेली से आएंगे, एसी गाड़ी में बैठेंगे, कांच बंद करके जाएंगे, कांच बंद करके आएंगे, वो गरीबों व्यापारियों के दर्द नहीं जानते। और चुनाव में खिलाते हैं मिठाई और पूरे विश्व में जनहित में करते हैं पिटाई। तो महासम्मान में आओ, देश बचाओ, जान बचाओ, जय महाकाल।
तो आपको लगता है आपकी इन सब बातों से आपको इस बार वोट मिलने वाला है?
टोटल वोट मेरा है, मेरे आशीर्वाद से कल्याण होता है। कांग्रेस के देखला, भाजपा के देखला, सपा के देखला, बसपा के देखला, अपना दल के देखला, भारतीय समाज के देखला, ये राका गुरु के आशीर्वाद से देखला। हमारे आशीर्वाद से चुनाव होता है। हमें दुर्गा
जीत गए तो क्या करेंगे गांव वालों के लिए?
गांव वाले को उनकी हक की लड़ाई देना है, गरीबी की बिरादरी नहीं है, गरीबी की बिरादरी नहीं है। हर समाज में गरीब हैं। जब हर समाज में गरीब हैं तो पिछली बैकवर्ड सुरक्षित आरक्षण का क्या मतलब है? नहीं, हर सीट सम्मान कर दीजिए। जब सम्मान में बैकवर्ड को लड़ने के चुनाव करने का क्या मतलब? बड़े नेता बिरादरी के नाम पर गुमराह करते हैं, वोट लेते हैं और बिरादरी को बेच देते हैं। इसलिए मैं कहता हूँ हर आदमी को सम्मान करना चाहिए, यहाँ अपमान है, इसलिए हम परेशान हैं।
ठीक ठीक।
ओम प्रकाश भास्कर, घर बराई, चिरईगांव ब्लॉक से। मैं समाज के बीच में रहता हूँ, समाज सेवक हूँ।
और मैं यहाँ पर यहाँ वंदना मौर्य की तरफ से आया हूँ, क्योंकि हमारे क्षेत्र के विकासपूर्ण महत्व आदमी हैं, क्योंकि जब जब वो आते हैं तो क्षेत्र में हमारे विकास होता है और उन्हीं की वजह से पूरा हमारे क्षेत्र का रंग वो बदल गया है, इसीलिए उनके समर्थक में हम आए हैं।
किसकी तरफ से आज आप आए हैं? हम्म, इस बार कुछ नया करेंगे?
नया करेंगे, जो बाकी काम है तो सब नया करेंगे, जो पुराना काम है उसको भी ख़त्म बनाएंगे बढ़िया, और जो नया काम बहुत सा बाकी है पेंडिंग में, जो भी बी जे पी गवर्नमेंट आई है सभी सब रोड बोर्ड बना रहे हैं, उसको पूरा करेंगे। जो भी अधूरा काम है बाकी हर गांव का जो है कुछ ना कुछ किए हैं। अगली बार जब हुए थे तो हर गांव में पूरे विधानसभा में पहले तो सेक्टर नंबर तीन से भी चुनाव जीते थे, एक साल डेढ़ साल पूरा रहे, फिर अब विश्वास प्रस्ताव आ गया तो उसमें जो है कि कुछ खींच लिया, उसके बाद कुछ हुआ नहीं और वो सब काम पेंडिंग में था।
खींच गया हम लोगों का।
और इस बार आए थे तो पूरा विधानसभा को रंग देंगे, बना बना देंगे बढ़िया सा, जो बाकी काम है सब हो जाएगा।
विकास विकास पुरुष है, विकास पुरुष है।
जीतने की उम्मीद है?
अरे जीतने के क्यों, विकास पुरुष वो व्यक्ति हैं, पूरा शिवपुर विधानसभा में रंगों रंग कार्यक्रम किए हैं, पूरा रंग दिए हैं, हर चीज़ का कार्यक्रम जो भी बनाए स्थल ना, बारात घर बनवाए हैं, पार्क बनवाए हैं, नाली खंजा बनवाए हैं, जो भी बारात घर बनवाए हैं, सारा चीज़ व्यवस्था दिए हैं हम लोगों को।
हाँ,
अब इससे बढ़िया कौन व्यक्ति मिलेगा हम लोग को कि चुनाव तो इतना ज़्यादा जीत जाएंगे कि पूरे जिले में तहलका मच जाएगा।
तो देखा सभी का अपना अपना यहाँ पे विचार है, अपने अपने राय है और अपने अपने मुद्दे हैं। सभी का कहना है कि वो इस बार जीत करके रहेंगे। सबने अपने अपने मुद्दे भी बताए। फिलहाल में अब देखना है कि आने वाले पंचायत चुनाव में क्या होगा। फिलहाल में आप सबसे पहले देख लीजिए, आखिरी बार फिर से मैं दिखाती हूँ कि जो जितने भी प्रशासन ने कोई व्यवस्था की है, कोई व्यवस्था यहाँ दिखाई नहीं दे रही है। Social Distancing का यहाँ पे जम करके धज्जियाँ उड़ रहा है। सारे प्रत्याशी आपको यहाँ देखने को मिलेंगे और सब अपने अपने मुद्दे लेकर के आज यहाँ आए हुए हैं। बहुत सारे लोग हैं, आप देख रहे हैं यहाँ पे सुबह से इंतजार कर रहे हैं अपने अपने बारी का नामांकन के लिए। तो बात करते हैं, आपका नाम?
विपिन कुमार मिश्रा।
आप किस गांव से हैं?
मैं बड़ा गांव ब्लॉक सेक्टर नंबर चार।
कुछ क्या सोच के आपने इस बार का नामांकन किया है, गांव के लिए क्या विकास करेंगे?
और नामांकन हमारे में, में जो है मित्र हैं, वहाँ उनके मैं प्रस्तावक हूँ।
अच्छा,
विजय कुमार मिश्रा नाम है जो है।
जी जी।
और ये पाँच साल से जो है इस अपने क्षेत्र में जो है काफ़ी दिनों से मेहनत कर रहे हैं और इनका सोच है कि गांव में विकास हो, क्षेत्र में विकास हो और जो है अच्छा अच्छा कार्य हो।
हाँ,
दयाशंकर भारती राजवाड़ी,
किस विधानसभा से हैं?
विधानसभा अजगरा सुरक्षित से, गांव है राजवाड़ी।
गांव? आप इस बार नामांकन कर रहे हैं, क्या मुद्दा लेके आए?
जी मैडम, मुद्दा हमारा यही है कि हम लोगों के कोई दलितों का आवाज़ उठाने वाला नहीं है और जिला पंचायत में, जिला कमेटी में तो हम तो दलित हैं जो है सामान्य है, दलित में दलित परिवार से हैं, सामान्य लड़ रहे हैं लड़ाई जो है जिला पंचायत में अपने दलितों के हक के हकूक़ के लड़ाई लड़ने के लिए उठाए हम तो मुद्दा।
ऐसे कौन से गांव में बातें हो रही है कि जिससे आपको लग रहा है कि दलितों को दबाया जा रहा है?
लगभग सर अगर देखिए निगाह उठाकर तो हर गांव में होता है ऐसा, दलितों के हमेशा दबाया जाता है।
आपके गांव में ऐसा क्या हो रहा है?
हमारे गांव में बहुत सारे, जैसे हमारे गांव में मुस्लिम है, दलित हैं, ये बैकवर्ड मुस्ट बैकवर्ड मल्लाह है, ये लोगों का एक गली में दरवाज़ा है, गली में एक एक चारपाई का मकान है तो उसमें दो दो बच्चे हैं, मगर वहीं से में पारित हुआ गुजारिश करते हैं। कोई जिला पंचायत नहीं कहता है जो है कि थोड़ा नायब तहसीलदार से या ग्राम प्रधान से या लेखपाल से कि नहीं ये लोगों की ज़मीन आवंटित किया, जबकि हमारे गाँव में एक सौ पंचानवे एकड़ ज़मीन जो है कि जी एस की पड़ी है और उस पर कोई नहीं उठाता है उंगली। क्यों नहीं उठाता है? क्योंकि बड़े लोग हो रहे हैं, वैसे जिला पंचायत प्रधान और बड़े लोग कब्जा किए हैं, तो उसका आवाज़ कौन उठाएगा? जब दलित वहाँ पर तब उठाएगा अपन लोग आवाज़। दो दो चारपाई की जगह है, कोठरी है, उसमें पूरा परिवार जी रहा है, चार ठो छठे बच्चे हैं, बकरी है, सब उसी में जो है। तो आवाज़ उठाने के लिए हम लड़ाई चालू किए हैं कि सामान्य
गांव का विकास हो रखा है अभी?
जी।
गांव का विकास हुआ है?
गांव का विषय कुछ नहीं, जहाँ का तहाँ है, नाली बजबजा रही है गांव में, उस पर से आदमी जा रहे हैं।
आप अगर जीते तो क्या करेंगे?
हम तो जीतेंगे सर, हमारे पास तो जो होगा वो होगा, मगर यह है कि जिला पंचायत पहुंचने के बाद वहाँ डी एम वगैरह से मांग करें कि हमारे गांव में समस्या है, यहाँ ज़मीन फालतू पड़ी है, तो एक सौ नब्बे एकड़ ज़मीन जो है कि जी एस में लोग बड़े लोग कब्जा किए हैं। हमारे दलित लोग जो है कि दो चार दो चारपाई का मकान लेकर के गली में दरवाज़ा खोल के उसी में गुजारिश कर रहे हैं, इन लोगों को आवंटित किया जाए। ऐसा मुद्दा हम जो है उठाएंगे अपने माध्यम से, यही हमारा मुद्दा है। और अभी बहत्तर साल हो गया, कभी सुरक्षित नहीं सीट हुई थी।
शिक्षा कैसी चल रही है आपके गांव में? शिक्षा
शिक्षा तो ठीक चल रही है सर मैडम, शिक्षा तो सही चल रही है। जो हम चला लोग हैं गरीब, अरे गरीब के ही परिवार जो है प्राइमरी में जाते हैं, परिवार जो है कि बैठ के शिक्षक लोग कुर्सी बैठ के टांग खेल बात, बात करते हैं, उसका कोई मतलब नहीं, मगर घर से जो बच्चा नहीं पढ़ेगा वो कभी जो है विकास नहीं करेगा।
देखा आपने, हमने पंचायत चुनाव के इस नामांकन को कवर किया। लोगों ने काफ़ी ज़्यादा संख्या में जो आए हुए सभी लोगों ने आज नामांकन किया है और सबने बताया है कि उनके कुछ प्रमुख मुद्दे हैं। कुछ ऐसे लोग भी हमें मिले जो ये बता रहे थे कि गांव में कि बहुत सालों से एक ही बिरादर के लोगों ने कब्जा करके रखा है, विकास के नाम पर कुछ हुआ नहीं है। जैसे नालियाँ थी, जैसे सड़कें थी, वो उसी अवस्था में है। दस दस पंद्रह पंद्रह साल भी बीत चुके हैं। उन्होंने कहा है कि हम आएंगे, विकास करेंगे। अब देखते हैं जब चुनाव होता है और जब ये जीतते हैं तो कितना अपने गांव में विकास करते हैं। इन सब के परे हम बात कर लेते हैं। अगर जिला प्रशासन के द्वारा आज के नामांकन में जो व्यवस्था कराई गई थी, जो नियमें लागू किए गए थे, वो बिल्कुल यहाँ पे लागू होते हुए नहीं दिखाई पड़ रही। आप देख सकते हैं कि भीड़ जो आई है, Social Distancing तो छोड़िए, वो ये भी बोल चुके हैं कि जो हमारे शहर बनारस में लगातार जो कोरोना के मरीज जो आंकड़े आ रहे हैं वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं, ये भी उन्हें याद नहीं है। और बिल्कुल ही वो यहाँ पे Social Distancing के धज्जियाँ उड़ाते हुए, हर चीज़ों का ख्याल नहीं रखते हुए फिलहाल में लाइन में लगे हुए अब अपनी अपनी बारी का इंतज़ार कर रहे हैं। तो आज की खबर में बस इतना ही। ऐसी खबरों को देखने के लिए जुड़े रहें जेड न्यूज़ डिजिटल मीडिया के साथ। मैं फिर वापस आऊँगी, ऐसे ही जुड़े रहें हमारे साथ। नमस्कार।